Let's do question number 12 of exercise 5A, that is arithmetic progression. Question number 12 is which term of the AP, AP दे रखा है हमें five upon six, one, one whole one upon six, one whole one upon three is three. हमें ये बताना है इस AP की कौन सी टर्म थ्री आएगी। तो कैसे बताएंगे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले अपनी AP लिख लेते हैं जो दे रखी है, वो दे रखी है five upon six, one, one whole one upon six दे रखी है, वन होल वन अपॉन थ्री दे रखी है, और हमें बताना है कि कौन सी टर्म हमारी थ्री आएगी। तो हमारी nth term का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है a plus n minus one into d होता है। अब nth term हमारी थ्री आनी चाहिए, तो थ्री लिख दी उसकी जगह, और a क्या है, first value that is five upon six, इस AP की first value is called a। अब डिफरेंस निकालना है, क्यों d निकालने के, क्योंकि n हमें नहीं पता, तो n minus one हमने एज it is लिख दिया। तो d आया हमारा वन में से माइनस हुआ फाइव अपॉन सिक्स, तो ये कितना आया, सिक्स एल सी एम आया, that means six minus five, one upon six, तो वन अपॉन सिक्स आ गया। अब देखिए, अब मैं ये ब्रैकेट ओपन कर लूँगी और ये फाइव अपॉन सिक्स इधर ले आती हूँ। तो हमने किया थ्री माइनस का हो जाएगा five upon six equals to n minus one में वन अपॉन सिक्स की मल्टीप्लिकेशन, तो ये आया six, three into six minus five equals to, इसको एज it is रखते हैं, ब्रैकेट्स नहीं ओपन करते हैं क्योंकि ये सिक्स ईजिली सॉल्व हो जाएगा उधर जाके, क्योंकि मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो ये आया eighteen minus five upon six equals to one upon six into n minus one. तो देखिए ये आ गया हमारा एटीन में से फाइव गया is thirteen upon six और equals to one upon six into n minus one. अब ये वाला जो सिक्स है ये इधर आ गया, मल्टीप्लाई हो गया, तो thirteen upon six into six equals to n minus one हो गया। तो देखिए सिक्स सिक्स कैंसिल हो गया, तो ये कितना आ गया thirteen equals to n minus one. तो एन कितना आ गया, वन उधर जाके प्लस का हो गया तो प्लस वन, तो एन आ गया हमारे पास फोर्टीन। तो hence three is a fourteenth term of this AP. AP की फोर्टीन्थ टर्म है 3 answer. Let's do question number 13th. Question number 13th is which term of the AP, हमें बताना है कौन सी टर्म है AP की 21, 18, 15 जो ये AP दे रखा है उसकी कौन सी टर्म माइनस एट्टी वन बैठेगी। तो चलिए पहले अपनी AP लिख लेते हैं, क्या दे रखी है। AP दे रखी है हमें 21, 18 एंड 15 और हमें बताना है माइनस एट्टी वन कौन सी AP बैठेगी, राइट। तो हमने क्या किया, nth term का फॉर्मूला लिख लिया, a plus n minus one into D. अब हमें एट, माइनस एट्टी वन निकालना कौन सी टर्म बैठेगी, तो हम उसको nth term की जगह लिख देंगे। तो ये आ गई minus eighty one equals to A क्या हुआ हमारी first value of this AP that is 21 plus कौन सी टर्म है वो नहीं पता है इसलिए n minus one as it is. D क्या हो जाएगा, d हो जाएगा 18 में से 21 गया तो ये कितना आ गया 19, 20, 21, that is minus three. तो हमने माइनस थ्री में मल्टीप्लाई कर दी, तो minus eighty one equals to twenty one plus minus minus, देखिए यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा प्लस माइनस माइनस, तो three into N minus one, तो ये कितना आ गया minus eighty one equals to twenty one minus three n minus minus plus three. अब आगे सॉल्व कर लेते हैं, minus eighty one equals to twenty one plus three is twenty four minus three n. अब देखिए थ्री एन माइनस का है और ट्वेंटी फोर प्लस का है, तो या तो आप थ्री एन इधर ले आइए, एट्टी वन इधर ले आइए, या मैं सिर्फ ट्वेंटी फोर इधर ला रही हूँ। तो ये देखिए एट्टी वन ट्वेंटी फोर भी इधर आके माइनस का हो गया equals to minus three n, तो ये कितना आया माइनस का वन जीरो फाइव आ गया equals to minus three n, minus minus cancel हो गया, तो एन कितना आ गया वन जीरो फाइव अपॉन थ्री, तो ये कितना आया थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हम लिख सकते हैं hence minus eighty one is thirty fifth term है AP की, term of this AP, AP की थर्टी फिफ्थ टर्म है आंसर।